हेलो दोस्तो मेरा नामे आकाश और यह सागोड है इसको आप पहचानती ही होंगे तो दोस्तो आज हम लोग डियूक 200 का एक रिवीव करने बाले है तो चलिए देखते हैं तो दोस्तो यह है डियूक 200 2015 मोडेल जो यह आप अप देख सकते हो तो दोस्तो वीडियो शूरू करने से पहले मैं इसका कुछ इंजिन स्पेसिफिकेशन के बारे में आप लोगों कुछ बता देता हूँ तो इसमें जो इंजिन आता है वो है 199.5 CC लिक्यूट कूल 4 स्टोक सिंगल सिलिंडर इंजिन तो दोस्तो इस इंजिन में आपको मिलता है 25.1 PS का पावर एड़रेट ऑफ 10,000 RPM और इसको आपको टॉर्क मिलता है 19.2 Nm आपको जल्दी से दिखा देता है दोस्तो जैसे के आप देखी सकतो हो इधर सब से उपर है RPM मिटर और Gearship Indicator और आपको इधर पर Trip Mitter भी मिलता है और आपका Signs स्टर्ण डाउन है वो भी आपको बताएगा और साइज स्टर्ण अगर डाउन होगा तो स्टार्ट नहीं लेगा बहुत ही अच्छा फीचर्ज है और आप देखी सकते हो ट्रीप मीटर को यह दर तो जैसे कि आप अधर ओडो में आप लोग देख सकते हो इस इधर ट्रीप 1 है ट्रीप 2 है और जो गाड़ी टोटल माइलेज है टोटल माइलेज मतलब टोटल जितना किलेमेटर चला है उतना आपको यह पर शो करेगा कोई दिक्तत वाला बात नहीं है और उपर आपको ग्या इस अमको देंगे तो यह स्टॉफ हो जाएगा इंजिन काट हो जाएगा तो चलिए अप देख सकते हो आर्पी मीटर आप डाउन कर रहा है आप देखिए हम लोग यह गारी का इंजिन स्टॉफ हो गया है यह बढ़िया फीचर से स्प्टिक का मामन में बहुत ही अच्छा ह तो दोस्तो अप लोग जानते होंगे कुछ लोग कभी कभी टाइम साइस टैन आप करने को भूल जाता है तो ऐसे बहुत ही एक्सिडेंट हो जाता है तो यह फीचर्स गारी में होना बहुत ही सेफ्टी फीचर्स में मानता हूं इसको तो यह बढ़िया है तो चलिए अब हुआ है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ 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 ह तो दोस्तों मुझको और शागोड को तो आप पाइचांसी होंगे और आपने गारी का रिवीव भी देख लिया और मेरा व्लोग में जो नया लर्का आप लोग देख सकते हो इसका यह सागोड का फ्रेंड है राजू तो इसके मैं आपने को बता हिए गारी में कोई दिक्केद बात नहीं है गारी में पावर और टॉर्क बहुत ही बढ़िया है कोई गाडीए इस्उल नहीं है और गारी का आल आप देखी सकते हैं है ओलार क्राइड डर बड़ यह कंडिशन में गारी खारा हुआ है झाल झाल